हेलो गाइस, तो यहाँ पे देखिएगा Samsung S24 Ultra का डिवाइस है यहाँ पे एंड अभी इसका कैमरा के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में हम पूरा डिस्कस करने वाले कि कैमरा के अंदर ऐसे कौन सी कौन सी चीज़ें हमें देखने मिलती है जिसके ऊपर हमें फोकस रखना चाहिए एंड क्या क्या होता है। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हम फोटो मोड में आ चुके हैं। फोटो मोड में आने के बाद आपको यहाँ पे कितने चीज़ें देखने मिलती है, जैसे कि आपको यहाँ पे मिलता होगा point six X, one X, three X, five X and ten X. अब ये तो काफ़ी नज़दीक मैंने पकड़ा हुआ है इसलिए ज़्यादा करके जूम वहाँ पे हो रहा है, लेकिन इसके अलावा ये हंड्रेड एक्स तक जूम इसका जा सकता है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको अलग अलग मोड यहाँ पे मिल जाते हैं कि आपको कौन से इससे डिवाइस पे जो है फोटो क्लिक करना है। देखिए अभी ट्वेल्व मेगापिक्सल पे अगर हम फोटो क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टेन एक्स का आपको जूम मिलेगा। उसके बाद में अगर हम इसे फिफ्टी एम पे लेके जाते हैं तो यहाँ पे जो जूम क्वालिटी होती है वो बस फाइव एक्स रह जाती है आपकी। एंड अगर हम इसे फाइनली लेकर के आते हैं टू हंड्रेड एक्स पे तो सीधा वन एक्स वाला जूम क्वालिटी आपको यहाँ पे मिलेगा। 200 मेगापिक्सल जो सेंसर है उससे फोटो आपकी क्लिक करी जाएगी यहाँ पे। उसके बाद में 50 मेगापिक्सल्स एंड उसके बाद में 12 मेगापिक्सल्स। तो डिपेंड करता है आपको किस सेंसर्स पे जाना है, उस सेंसर्स के अकॉर्डिंगली उतना जूम इन आप कर सकते हो एंड उतना जूम आउट आप कर सकते हो। सिंपल सी बात है। बाद बाद में आपको यहाँ पे रेशियो मिलेगा कि कौन से रेशियो पे आपको फ़ोटो क्लिक करना है, क्या वो नाइनटीन इस टू सिक्स होना चाहिए या फिर वन इस टू वन होना चाहिए या फिर वो फुल स्क्रीन होना चाहिए। डिपेंड करता है कि आपको कैसे। देखिए अभी फुल स्क्रीन में तो पूरा फुल स्क्रीन आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पे नाइन इस टू सिक्सटीन चाहिए या फिर थ्री इस टू फोर चाहिए। डिपेंड करता है कि आपको किस तरीके से फोटो यहाँ पे क्लिक करनी है, उस अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे जो है सेट कर सकते हो रेशियोज़ को। उसके बाद में यहाँ पे देखिएगा फोकस एनहांसर मोड जो है यहाँ पे एक्टिवेट हो जाता है ऑटोमेटिकली। यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है नीचे की साइड में, उसे आपको देखना पड़ता है। मैं इसे एक बस एक फ़ोटो क्लिक कर लेता हूँ, यहाँ पे तो फोटो आ जाती है। उसके बाद में ये वाले ऑप्शन के ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे बहुत से टाइमर के ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि two seconds, five seconds and ten seconds, कुछ इस तरीके से। फिलहाल तो ये हम ऑफ रखेंगे। बाद में यहाँ पे आपको फ्लैश लाइट का ऑप्शन मिलता है, फ्लैश लाइट आपको ऑन रखना है, ऑफ रखना है। तो जब भी आपको फ़ोटो क्लिक होगा ऑटो मोड पे आप सेट कर सकते हो, वो जो भी चीज़ें आपको करना चाहते हो वो सब चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे देखिएगा फिल्टर्स आपको ऑन द गो मिल जाते हैं कि मतलब जिस फिल्टर्स में आप फोटो खींचना चाहते हो उस फिल्टर के अकॉर्डिंगली आप इसे सेट कर सकते हो एंड डायरेक्टली आप वहाँ पे फ़ोटो क्लिक कर सकते हो। बाद में आपको फेस आइडेंटिफिकेशन यहाँ पे चाहिए नहीं चाहिए वो भी आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। आइज़ किस तरीके से होना चाहिए वो सब चीज़ें जो है यहाँ पे जैसे जैसे एडवांस में जाते जाएगा उस अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे समझ में आते जाएगा। अब देखिए सेटिंग्स का ऑप्शन होता है, तो सेटिंग्स में जाने के बाद आपको scan document and text, scan Q R code, show suggestions, intelligent optimization, shutter. देखिएगा choose what happens when you swipe shutter button down and hold in photo mode. तो अगर आप इसे कंटिन्यूसली नीचे की ओर में खींच के रखते हो तो क्या होता है, बस फोटोशूट आपका शुरू हो जाता है। बाद में यहाँ पे आता है वाटरमार्क, तो वाटरमार्क अगर आप इस पर क्लिक कर देते हो तो क्या होता है कि आपका जो है इसके अंदर वाटरमार्क आना शुरू हो जाता है कि कौन सा मॉडल नेम है, क्या है, क्या लिखा होना चाहिए वहाँ पे, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हो। आप आपका जो है यहाँ पे मॉडल नेम जो है आप आपका नेम भी यहाँ पे डाल सकते हो, ताकि अगर फ़ोटो की क्लिक होती है तो वहाँ पे वो चीज़ें ईजिली आ जाती है। कौन सी अलाइनमेंट पे चाहिए, कहाँ पे चाहिए, हर एक चीज़ आप वहाँ पे सेट कर सकते हो कैमरा ऑप्शंस में।
एडवांस पिक्चर ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको मोड्स मिलते हैं कि कौन से मोड्स में आपको ये फोटो क्लिक करवानी है। Select which mode to save pro mode pictures in no colour tone adjustment and apply to raw pictures. JPEG format में चाहिए, रॉ एंड जेपेग फॉर्मेट चाहिए या फिर रॉ फॉर्मेट चाहिए, उस अकॉर्डिंगली आपकी डेटा की साइज यहाँ पे चेंज होती जाएगी। उस अकॉर्डिंगली आपका जो डेटा रहेगा वो फोटो का डेटा वो इधर वो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा या फिर ज़्यादा छोटा हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिएगा हाई एफिशिएंसी पिक्चर्स। अब इसके अंदर होता क्या है कि save space by capturing photo mode pictures in high efficiency picture format, some apps and website don't support HEIF format. ठीक है, तो ये आपका डेटा तो सेव करेगा, स्टोरेज मतलब सेव करेगा, लेकिन कुछ वेबसाइट्स कुछ एप्लीकेशंस ये फॉर्मेट सपोर्ट नहीं कर पाते। तो क्या करना चाहिए आपको, इसे ऑन करना चाहिए या फिर ऑफ करना चाहिए, डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप कहाँ पे इसे यूज़ करना चाहते हो। फिलहाल के लिए हम ऑफ ही रखते हैं। जेपेग मोड हम सिलेक्ट करते हैं क्योंकि ये बहुत सी जगह पे ईजिली एक्सेसिबल हो जाता है, तो JPEG mode is the best. Save selfies as preview, देखिए save selfies and selfie videos as they appear in the preview without flipping them. कभी कभी ऐसा होता है कि अगर आप फोटो खींचते हो तो वो फोटो उल्टा हो जाता है, तो वो उल्टा फोटो को वापस सीधा करने के लिए जो ऑप्शन होता है उसे कहते हैं सेव सेल्फीज एज प्रीव्यूड। ठीक है, जब आप फ्रंट कैमरा से शूट करते हो तब आपको ये ऑप्शन का यूज़ ज़्यादा समझ में आ जाएगा। ये देखिए, reduce brighter videos in low light conditions by automatically optimizing the frame rate in video mode. Record video है वो, तो अगर नाइट मोड में आप इसमें शूट करते हो तो ऑटोमेटिकली थर्टी एफ पी एस पे वो स्विच कर सकता है अगर उससे ब्राइटनेस वहाँ पे कम लगता है तो। वीडियो स्टेबलाइजेशन का मोड हम ऑन रखते हैं ताकि जब भी वीडियोस लिए जाए वो स्टेबल फॉर्मेट में आए। अब देखिए वीडियो में यहाँ पे कौन सा है, हाई एफिशिएंसी वीडियो फॉर्मेट हमने सिलेक्ट करके रखा हुआ है। उससे भी हम जो है यहाँ पे अलग अलग जिस हिसाब से ये उस हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। मतलब एच डॉट टू सिक्सटी फोर ये मोस्ट कॉम्पेटिबल है, हर एक जगह से जो है उसका हमें यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि जेपेग फॉर्मेट है उस अकॉर्डिंगली यहाँ पे एच टू डॉट सिक्स फोर का मोड है, उसी अकॉर्डिंगली अगर आप एच ई वी ए सी भी रखते हो तो इसके अंदर भी आपको ऑप्शन मिलते हैं कि आपको स्पेस सेविंग के लिए चाहिए या फिर आपको कौन सा ऑप्शन चाहिए। तो वीडियो क्वालिटी का हम प्रायोरिटाइज करते हैं कि वीडियो क्वालिटी ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन रहे। Increase the bit rate of the videos recorded in videos and pro mode videos. High bit rate videos are usually longer than normal videos. Bit rate तो इसका ज़्यादा रहेगा लेकिन उतनी ज़्यादा क्लैरिटी भी उसके अंदर आती जाएगी। Optimize the colour and contrast of the recorded videos in pro modes. तो ये आप इसके सेटिंग्स के साथ में थोड़ा खेलिए, उसके साथ एडजस्ट करिए एंड उसके बाद डिसाइड करिए कि आपको कौन सी सेटिंग्स एग्जैक्टली जो है वो इसके ऊपर रखना है। उसके बाद में जूम इन माइक होता है, match the mic zoom the camera zoom while recording in video mode. तो वीडियो मोड के अंदर जब भी आप यहाँ पे टेन एक्स करते हो, वन एक्स करते हो, टू एक्स करते हो, तो उस अकॉर्डिंगली वो माइक का जूम, जो आप कैमरा का जूम कर रहे हो उस अकॉर्डिंगली आपका माइक का जूम एडजस्ट होता रहेगा। Match the mic zoom to the camera zoom while recording in video mode. I hope ये कर गया, ये आपको समझ गया। अब ये जो है जूम इन माइक का, वो मैं आपको जब भी एक वीडियो रिकॉर्ड करूँगा तब आपको पता चलेगा कि किस तरीके से वो एक्चुअल में रिकॉर्ड कर रहा है, वहाँ पे किस तरीके से उसके रिकॉर्डिंग मोड वहाँ पे अप्लीकेबल हो रहा है। उसके बाद में यहाँ पे आता है कि 360 audio recording, capture immersive sound, immersive 3D sound through your Bluetooth headphones with 360 audio recording. अगर आपके पास ब्लूटूथ हेडफोन्स है तो आप 360 ऑडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो, लेकिन जब आप 360 ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो आपको जूम इन माइक का फीचर वहाँ पे अवेलेबल नहीं मिलता, तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे ऑफ होगा, तो वो चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ट्रैकिंग ऑटो फोकस, तो auto focus keep the rear camera focused on to selected subject even if they move. अब यहाँ पे ट्रैकिंग एंड ऑटो फोकस है। अब इसके अंदर होता है कि अगर आप एक जगह पे बैठे हो, अगर आप यहाँ से ऐसे हिलने की कोशिश करते हो तो ये ट्रैक करता है और ऑटो फोकस आपके ऊपर रखता है ताकि आप पे फोकस बना रहे। ओके, तो इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद में ग्रिड लाइंस होती है, जो बहुत से लाइंस होती है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ कैसे किया जाता है हर एक चीज़। शूटिंग मेथड्स आपको यहाँ पे देखने मिलता है। अगर आप प्रेस करते हो वॉल्यूम बटन तो take picture, record video, voice command से होता है स्माइल चीज़ ताकि रिकॉर्डिंग शुरू हो जाए। Floating shutter button, take picture with an extra shutter button, you can move anywhere on the screen. Show palm, अगर आपको जिस तरीके से यहाँ पे पाम दिखाते हो तो अभी भी आपका सेल्फी या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग जो है वो शुरू हो जाती है। तो ये है। <clears throat> एंड यहाँ पे रीसेट का सेटिंग्स का ऑप्शन आपको मिलता है। अगर आपको सेटिंग्स को रीसेट करना है तो आप वहाँ से भी रीसेट कर सकते हो। ग्रिड लाइंस कैसे काम करती है वो मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे आपको कोई ग्रिड लाइंस नहीं दिखाई दे रही है, तो ग्रिड लाइंस देखने के लिए हमें बस यहाँ पे जाना होता है एंड कुछ इस तरीके से हमें बस स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको अगर आप यहाँ पे देखोगे तो शूटिंग मोड में था या ग्रिड लाइन, ठीक है, तो ग्रिड लाइन में हम इसे एक्टिवेट करते हैं। अब ग्रिड लाइन के बाद आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत ऐसे लाइंस नज़र आ रही होगी, है ना, ये लाइंस आप देख सकते हो, तो इसे बोलते हैं ग्रिड लाइंस। तो ये ग्रिड लाइंस में आप अगर किसी ऑब्जेक्ट को यहाँ पे सेंटर में रखना चाहते हो आपके स्क्रीन के, तब जाकर के ये वाला जो ग्रिड लाइन फीचर है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो जाता है, बहुत ज़्यादा काम का फीचर आपके लिए निकल के आता है। अब लोकेशन टाइप आपको डालना है नहीं डालना है वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा, किस तरीके से कौन सी जगह पे आपको फ़ोटोज़ क्लिक करवाना है वो उस हिसाब से अगर आप चाहते हो तो वो डाल सकते हो, नहीं तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब उसके बाद में यहाँ पे देखिए ये क्या है, मोशन फ़ोटो ऑन या ऑफ, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे पोर्ट्रेट का ऑप्शन हमें मिलता है। पोर्ट्रेट के अंदर हमें फाइव एक्स जूम तक का ऑप्शन आपको मिलता है। यहाँ पे आपको ब्लर की क्वालिटी मिलती है। अब बहुत जनों का होता है कि ब्लर बहुत ज़्यादा होता है तो वो कम कैसे करें, तो उसके ऊपर भी मैं डिटेल वीडियो बनाऊँगा अगला, तो वो भी आप डेफिनेटली चेक कर सकते हो। इसके बाद में देखिए वीडियो मोड के अंदर हमें लगभग टेन एक्स तक जूम मिलता है, ट्वेंटी एक्स तक जूम वहाँ पे मिल जाता है। इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियोस मैंने ऑलरेडी बना करके रखे हुए हैं, तो वो भी जा करके आप डेफिनेटली चेक कर सकते हो। इसके अंदर भी हमें कुछ मोशन मिलते हैं, देखिए सुपर स्टेडी मोड ऑन, अगर हम भागते हुए वीडियोस रिकॉर्ड कर रहे हैं तो ये सुपर स्टेडी मोड ऑन जो है वो ऑन हो जाता है। देखिए मैं मोबाइल को कैसे चेक कर रहा हूँ, लेकिन जो अंदर का वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल एंड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सा आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा।
ठीक है। तो कुछ इस तरीके से होता है। फ्लैश मोड का है जो कैमरा के अकॉर्डिंगली वर्क करता है। सेटिंग सेम है, सेटिंग में ज़्यादा कुछ चेंज है नहीं वहाँ पे। <clears throat> ओके, बस आपको यहाँ पे ये सब चीज़ें वहाँ पे नहीं कर सकते, ये कैमरा वाली ऑप्शन है। तो यस, आई होप आपको समझ चुका होगा किस तरीके से शूट करना है। वन इस टू वन में करना है, फुल स्क्रीन में करना है, या फिर जैसे भी आपको शूट करना है उस अकॉर्डिंगली आप वहाँ पे शूट कर सकते हो। वीडियो क्वालिटी आपकी मैक्सिमम कहाँ तक जा सकती है, तो अल्ट्रा एच डी sixty F P S तक जा सकती है एंड 8K thirty F P S तक जा सकती है, जो कि आपका हाईएस्ट रेजोल्यूशन होता है। अब यहाँ पे ये क्लियरिटी देखिए आपको कैसे मिल रही है यहाँ पे नीचे की साइड में। अब वही चीज़ अगर मैं यहाँ पे जो है इसमें चेंज करता हूँ, मतलब कि फोर के पे चले जाता हूँ तो क्लैरिटी देखिए, एंड टेन एटी पे जाता हूँ तब क्लैरिटी देखिए। एक्चुअल में मैंने इसकी जो है रिकॉर्डिंग जो है वो ऑलरेडी मैंने करके रखी हुई है। जो क्लैरिटी है जो आप देख सकते हो वो काफ़ी ज़्यादा क्लियर यहाँ पे हमें देखने मिलती है अगर आप हायर रिजोल्यूशन पे वीडियोस क्लिक करते हो तो। लेकिन अगर आप ज़्यादा हाई रिजोल्यूशन नहीं जाते तो फुल एच डी sixty F P S भी बहुत बढ़िया है आपके लिए, क्योंकि जैसे आप यू एच डी पे क्लिक करोगे मतलब फोर के एंड एट के पे जाओगे तो क्लैरिटी तो बहुत ज़बरदस्त रहेगी, लेकिन उसके साथ में जो डेटा रहेगा आपका, जो स्टोरेज यूज़ होगा वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यूज़ होगा। इसके अंदर मोर ऑप्शंस के अंदर आपको मिलते हैं एक्सपर्ट रॉ। अब एक्सपर्ट रॉ के लिए आपको इंटरनेट लगेगा जो फिलहाल मैंने ऑफ करके रखा हुआ है। प्रो मोड आपको मिल जाता है जिसके अंदर आप ऑलमोस्ट बहुत सी चीज़ें आप एक कंट्रोल कर सकते हो। White balance, speed, E V, I S O, सब चीज़ें आप ऑलमोस्ट यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। कौन सी लेंस से आपको फोटो खींचना है वो भी आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे और क्या देखने मिलता है, प्रो वीडियो का ऑप्शन हमें देखने मिलता है। तो यहाँ पे भी फोकस क्या चाहिए, वाइट बैलेंस क्या चाहिए, माइक कैसा चाहिए, ओमनी चाहिए या फिर कैसे चाहिए, फ्रंट चाहिए, रियर चाहिए, बैक चाहिए, उस अकॉर्डिंगली आप इसे सेट कर सकते हो। बाद में यहाँ पे यूएसबी का ऑप्शन है, बीटी है, बीटी मिक्स है, जिस तरीके से भी आपको चाहिए, ऑडियो गेन कितना चाहिए, हर एक चीज़ बिल्कुल आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो प्रो वीडियो के अंदर। एक और चीज़ हम देखेंगे तो नाइट मोड का है। अगर आप यहाँ पे फूड फोटोग्राफी करना चाहते हो तो फूड फोटोग्राफी आप कैसे कर सकते हो तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। फूड फोटोग्राफी के लिए इसका एक अलग सा ऑप्शन है। इसके अंदर आपको जो है फोकस एरिया रखना है, आप फोकस एरिया मूव कर सकते हो, लेकिन फूड को उस फोकस एरिया के अंदर आपको रखना चाहिए ताकि फ़ोटो काफ़ी बढ़िया है। पैनोरिक मोड, पैनोरामा में बहुत बड़ा वाला फ़ोटो जो है हम इजीली खींच सकते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से। एंड एक बड़ा सा फ़ोटो हमें यहाँ पे देखने मिलता है, वन एक्स जूम तक हम उस पर क्लिक कर सकते हैं। स्लो मोशन वीडियोस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए थोड़ा फ्लिकरिंग चल रहा है। Full H D one twenty F P S, full H D two forty F P S, ultra H D one twenty F P S तक जाता है। ज़्यादा अगर लाइट होगा तो ये फ्लिकरिंग आपको यहाँ पे नहीं नजर आएगा, सिंपल। उसके बाद में यहाँ पे है हाइपरलैप्स। हाइपरलैप्स के अंदर आपको देखिए क्या होता है, कितने टाइम का आपको हाइपरलैप्स चाहिए उस अकॉर्डिंगली आप उसे सेट कर सकते हो।
कितना जूम वगैरह चाहिए वो five X, ten X, good speed for recording, speed up videos, ठीक है। तो अगर ज़्यादा फास्ट होगा तो वो आप इसे यूज़ कर सकते हो एंड ये थोड़ा नाइट मोड के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये जैसे कि मतलब आप ट्राई करोगे तो उस हिसाब से आपको इसका आइडिया हो जाएगा धीरे धीरे करते हुए। पोर्ट्रेट वीडियो, पोर्ट्रेट वीडियो आप यहाँ पे ले सकते हो लगभग full H D thirty and ultra H D मतलब फोर के थर्टी एफ पी एस तक, वन एक्स एंड टू एक्स तक आप उसमें वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। उसके बाद में आपको एक और ऑप्शन मिलता है यहाँ पे ड्यूअल रिकॉर्डिंग का एंड सिंगल टेक का। सिंगल टेक में एक ही फ़ोटो आप मेरे हिसाब से यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, लेकिन सिंगल टेक में भी कुछ ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए हाईलाइट, कोलाज, फिल्टर, ऐसे बहुत से ऑप्शन है, वो अभी आपको धीरे धीरे करके ट्राई करना पड़ेगा। एंड डुअल वीडियोज़ की अगर बात किया जाए यहाँ पे तो डुअल वीडियोज़ आगे का भी वीडियो लेता है एंड पीछे का भी वीडियो लेता है, तो यस बेस्ट है। और डुअल वीडियो के अंदर एक बेहतरीन सा ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने मिलता है, जो कि होता है यहाँ पे देखिए आपको कौन से लेंस पे लेना है, मतलब wide lens, telephoto lens, ultra wide lens, front lens, जो दो कैमरा आप सेट करोगे वो दो कैमरा से आपको वीडियो यहाँ पे रिकॉर्ड होती हुई नजर आएगी। तो I hope आपको समझ चुका होगा कि किस तरीके से Samsung S24 Ultra में काफ़ी बढ़िया सी जो है पिक्चर्स आप ले सकते हो, किस तरीके से आप ले सकते हो हर एक चीज़। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक।